इस वक्ते एक बड़ी कबर आपको बता दे सोसल मेडिया इंफ्लिउंजर और एक्स बिग बॉस कंटेस्टेंट्स विकास फाटक की मुस्किले और बढ़ गई है यानी हिंदुस्तानी भाव की मुस्किले और बढ़ गई है दरसल छात्रों को उकसाने के आरोप में गिरफतार हुए विकास फाटक उर्फ हिंदुस्तानी भाव को 14 दिनों की नियाई खिरासत में भेज दिया गया है आपको बता दे हिंदुस्तानी भाव को 14 दिनों के लिए नियाई खिरासत में भेज दिया गया है सनिवार को उन्हें मुंबई पुलिस ने बांदा इसीत मजिस्ट्र आपको बता दे कि विकास फाटक को दसवी और बारवी के चात्रों को उकसाने के आरोप में गिरफतार किया गया था एक फरवरी को उनकी गिरपतारी हुई थी 42 वर्सिय विकास फाटक पर आरोफ है कि उन्होंने 24 जनवरी को अपने यूटूब चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें वो दसवी और बारवी के चात्रों को यह करकर उकसाने की कोशिज कर रहे थे कि जब सरकार ने कोरोना काल में घरों में हमें बंद कर ऑनलाइन पढ़ाई कराई तो फिर बोर्ट पर इक्षा की ओफ लाइन होगी और 31 जनवरी को सड़कों पर उतर आये थे सैकडो चात्र हिंदुस्तानी भाव को 14 दिरों की नियाएकी रासत में भेज दिया गया इस वक्ति एक बड़ी खबर मुंबई से